स्वागत है आपका आज के एपिसोड में। चलिए शुरुआत करते हैं पिछले अभ्यास प्रश्न से। हाल ही में समाचारों में रहा क्रिप्टोबायोसिस निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? ए, एक प्रक्रिया जिसमें जीव पोषक तत्वों की अनुपस्थिति में ऊर्जा उत्पन्न करने के लिए प्रकाश का उपयोग करते हैं। बी, जीवित संशोधित जीवों के सुरक्षित लेन देन के लिए एक नए प्रकार की ब्लॉकचेन प्रौद्योगिकी। सी, आनुवांशिक संशोधन के माध्यम से कीटों के प्रति प्रतिरोध बढ़ाने के लिए पौधों द्वारा उपयोग की जाने वाली एक विधि। डी, एक चयापचय अवस्था जो चरम स्थितियों में जीवित रह सकता है। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी, एक चयापचय अवस्था जो चरम स्थितियों में जीवित रह सकता है। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। क्रिप्टोबायोसिस एक अनोखी जैविक घटना है जिसमें एक जीव एक प्रतिवर्ती निष्क्रिय चयापचय अवस्था में प्रवेश करता है, जिससे वह निर्जलीकरण, ठंड, उच्च विकिरण जैसी चरम पर्यावरणीय स्थितियों में जीवित रह सकता है। क्रिप्टोबायोसिस के दौरान सभी जैविक गतिविधियां रुक जाती हैं तथा अनुकूल परिस्थितियां आने तक जीवन प्रक्रियाएं प्रभावी रूप से स्थगित हो जाती हैं। यह क्षमता कुछ जीवों में देखी जाती है, जैसे टार्डिग्रेड्स, जो कठोर परिस्थितियों के कम हो जाने पर सामान्य चयापचय कार्य को पुनः शुरू कर सकते हैं। अतः विकल्प डी सही है। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के एपिसोड की पहले प्रश्न से। India Ageing Report 2023 हाल ही में निम्नलिखित में से किसके द्वारा जारी की गई? ए, संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष, B population foundation of India, C विश्व बैंक, डी विश्व स्वास्थ्य संगठन। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए, संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। India Ageing Report 2023 संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष और अंतर्राष्ट्रीय जनसंख्या विज्ञान संस्थान मुंबई ने हाल ही में भारत एजिंग रिपोर्ट 2023 जारी की। इस रिपोर्ट में बताया गया है कि भारत की बुजुर्ग आबादी 2050 तक दोगुनी होकर कुल जनसंख्या की 20% से अधिक हो जाएगी। अतः विकल्प ए सही है। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश मदरसा अधिनियम 2004 पर सर्वोच्च न्यायालय के फैसले के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, इसने कहा कि किसी संवैधानिक संशोधन की वैधता की जांच के लिए मूल ढांचे के सिद्धांत को लागू किया जाना चाहिए, न कि किसी साधारण कानून को। दो, किसी सामान्य कानून का परीक्षण करते समय न्यायालयों को केवल विधायी क्षमता और मौलिक अधिकारों के साथ संगति को देखना चाहिए। तीन, इसने आगे कहा कि धार्मिक संस्था को अपने मामलों का प्रबंधन करने का अधिकार एक मौलिक अधिकार है जिसे किसी भी कानून द्वारा कम नहीं किया जा सकता है। उपर्युक्त में से कितने कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी सभी तीन, डी कोई भी नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी सभी तीन। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को।
उत्तर प्रदेश मदरसा अधिनियम 2004 पर सर्वोच्च न्यायालय का निर्णय। इसने माना कि संवैधानिक संशोधन की वैधता की जांच करने के लिए मूल ढांचे के सिद्धांत को लागू किया जाना चाहिए, न कि किसी साधारण कानून को। अतः कथन एक सही है। किसी सामान्य कानून का परीक्षण करते समय न्यायालयों को केवल विधायी क्षमता और मौलिक अधिकारों के साथ संगति को देखना चाहिए। अतः कथन दो सही है। इसने आगे कहा कि धार्मिक संस्था को अपने मामलों का प्रबंधन करने का अधिकार एक मौलिक अधिकार है, जिसे किसी भी कानून द्वारा कम नहीं किया जा सकता। अतः कथन तीन सही है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, भारत के विकसित Bharat at the rate two zero four seven vision का उद्देश्य देश की आर्थिक स्थिति को महत्वपूर्ण रूप से बढ़ाना तथा समान विकास को समर्थन देने के लिए प्रति व्यक्ति आय को बढ़ाना है। दो, राष्ट्रीय औद्योगिक गलियारा विकास कार्यक्रम भारत को वैश्विक विनिर्माण केंद्र में बदलने के लिए स्मार्ट बुनियादी ढांचे के साथ औद्योगिक शहरों के निर्माण पर केंद्रित है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, एक और दो दोनों। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। भारत के विकसित Bharat at the rate two zero four seven vision का उद्देश्य देश की आर्थिक स्थिति को बढ़ाकर और समान विकास के लिए प्रति व्यक्ति आय में सुधार करके आर्थिक परिवर्तन करना है। अतः कथन एक सही है। राष्ट्रीय औद्योगिक गलियारा विकास कार्यक्रम यानी एन आई सी डी पी भारत को वैश्विक विनिर्माण केंद्र में बदलने के लिए स्मार्ट बुनियादी ढांचे के साथ औद्योगिक शहर बनाने पर ध्यान केंद्रित करता है। अतः कथन दो सही है। एन आई सी डी पी बड़े व्यवसायों और एम एस एम ई के बीच साझेदारी को बढ़ावा देता है, औद्योगिक पार्कों और अनुसंधान सहयोग के माध्यम से नवाचार को बढ़ावा देता है। अगला प्रश्न है, क्षेत्रीय असमानता और आर्थिक विकास के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, राज्य के हस्तक्षेप के बावजूद भारतीय राज्यों के बीच असमानताएं बढ़ी हैं तथा बिहार के आर्थिक संकेतक सबसे कम है। दो, माल भाड़ा समानीकरण योजना और हरित क्रांति जैसी ऐतिहासिक नीतियों ने क्षेत्रीय असमानताओं को पूरी तरह से समाप्त करने में योगदान दिया है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए केवल एक। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। क्षेत्रीय असमानता और आर्थिक विकास। संतुलित विकास के उद्देश्य के बावजूद भारत में क्षेत्रीय असमानताएं बढ़ी हैं। बिहार में आर्थिक संकेतक सबसे कम है, जिसकी तुलना उप सहारा राज्यों से की जा सकती है। अतः कथन एक सही है। बिहार की आर्थिक समस्याएं उच्च जनसंख्या वृद्धि, महिला कार्यबल की कम भागीदारी और गुणवत्तापूर्ण शिक्षा तक कम पहुंच के कारण और भी जटिल हो गई है, जिससे इसका समग्र विकास प्रभावित हो रहा है। फ्रेट इक्वलाइजेशन स्कीम और हरित क्रांति जैसी नीतियों ने क्षेत्रीय असमानताओं को बढ़ावा दिया, जिससे पंजाब और हरियाणा जैसे कुछ राज्यों को बिहार जैसे पूर्वी राज्यों पर तरजीह मिली। अतः कथन दो सही नहीं है।
अगला प्रश्न है, रेपो दर पर भारतीय रिजर्व बैंक के रुख और अर्थव्यवस्था पर इसके प्रभाव के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, आरबीआई ने अत्यधिक उधार और धन सृजन को हतोत्साहित करके गैर खाद्य, गैर ईंधन मुद्रास्फीति को नियंत्रित करने के लिए उच्च ब्याज दरें बरकरार रखी हैं। दो, रेपो दर में कमी से घरेलू जमा राशि का अधिक हिस्सा शेयरों में स्थानांतरित हो सकता है, जिससे बैंकों की परिसंपत्ति देयता असंतुलन की स्थिति और भी खराब हो सकती है। तीन, शेयर बाजार की अस्थिरता का आरबीआई के ब्याज दरों और मुद्रास्फीति नियंत्रण संबंधी निर्णय लेने पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। उपर्युक्त में से कितने कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी सभी तीन, डी कोई भी नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी केवल दो। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। भारतीय रिजर्व बैंक का रुख। आरबीआई ने गैर खाद्य, गैर ईंधन मुद्रास्फीति को प्रबंधित करने के लिए ब्याज दरें उच्च रखी हैं, क्योंकि उच्च ब्याज दरें तेजी से उधार देने और नए पैसे के निर्माण को हतोत्साहित करती है, जिससे मुद्रास्फीति नियंत्रित होती है। अतः कथन एक सही है। रेपो दर कम करने से जमा ब्याज दरें कम हो सकती हैं, जिससे परिवार जमा को स्टॉक में स्थानांतरित करने के लिए प्रोत्साहित हो सकते हैं। इससे अल्पकालिक जमा बढ़ सकते हैं और बैंकों की परिसंपत्ति देयता असंतुलन की स्थिति और भी खराब हो सकती है। अतः कथन दो सही है। शेयर बाजार के रुझान आरबीआई के निर्णयों को अप्रत्यक्ष रूप से प्रभावित कर सकते हैं, क्योंकि लंबे समय तक गिरावट शेयरों में घरेलू रुचि को कम कर सकती है, जिससे आरबीआई को बैंकों को अस्थिर किए बिना दरों में कटौती करने की अनुमति मिल सकती है। अतः कथन तीन सही नहीं है। अगला प्रश्न है, दीनदयाल अंत्योदय योजना राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह गरीबी उन्मूलन को बढ़ावा देने के लिए ग्रामीण विकास मंत्रालय के अंतर्गत केंद्रीय क्षेत्र का कार्यक्रम है। दो, प्रत्येक ग्रामीण गरीब परिवार का एक सदस्य स्वयं सहायता समूह नेटवर्क में शामिल है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी केवल दो। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। दीनदयाल अंत्योदय योजना राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन ग्रामीण विकास मंत्रालय के तहत केंद्र प्रायोजित योजना है। इसका उद्देश्य गरीबों, विशेषकर महिलाओं के लिए मजबूत संस्थानों का निर्माण करके गरीबी में कमी को बढ़ावा देना तथा इन संस्थानों को वित्तीय सेवाओं और आजीविका की एक श्रृंखला तक पहुंच प्रदान करना है। अतः कथन एक सही नहीं है। प्रत्येक ग्रामीण गरीब परिवार में एक सदस्य स्वयं सहायता समूह नेटवर्क में शामिल है। इससे महिलाओं के नेतृत्व वाले एनएचजी बैंक लिंकेज व्यवस्था स्थापित करते हैं। अतः कथन दो सही है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, ट्रांसफर आरएनए प्रोटीन संश्लेषण के लिए डीएनए में राइबोसोम तक आनुवांशिक जानकारी पहुंचाता है। दो, मैसेंजर आरएनए आनुवांशिक कोड को ज्ञात और प्रतिलेखन की प्रक्रिया के दौरान उपयुक्त अमीनो एसिड को राइबोसोम तक ले जाता है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या कौन से सही है या सही है?
ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी, न तो एक और न ही दो। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। Messenger RNA messenger RNA protein संश्लेषण के लिए डीएनए से राइबोसोम तक आनुवांशिक जानकारी पहुंचाता है, अतः कथन एक सही नहीं है। mRNA डीएनए और प्रोटीन के बीच मध्यस्थ के रूप में कार्य करता है। इसे ट्रांसक्रिप्शन नामक प्रक्रिया में संश्लेषित किया जाता है, जहां आरएनए पॉलीमरेज नामक एक एंजाइम जीन के डीएनए अनुक्रम को पढ़ता है और एक पूरक अनुक्रम के साथ एक mRNA स्ट्रैंड का निर्माण करता है। ट्रांसफर आरएनए ट्रांसफर आरएनए आनुवांशिक कोड को ज्ञात करता है और प्रतिलेखन के दौरान अमीनो एसिड को राइबोसोम तक ले जाता है, अतः कथन दो सही नहीं है। टीआरएनए का प्राथमिक कार्य mRNA पर कोडॉन को ज्ञात और प्रतिलेखन की प्रक्रिया के दौरान उपयुक्त अमीनो एसिड को राइबोसोम तक ले जाता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, पूंछविहीन Hoolock Gibbon भारत में पाया जाने वाला एकमात्र वानर है। दो, पश्चिमी Hoolock Gibbon जो पूर्वोत्तर के सभी राज्यों में पाया जाता है को अंतर्राष्ट्रीय प्रकृति संरक्षण संघ की रेड लिस्ट में लुप्तप्राय के रूप में सूचीबद्ध किया गया है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन सा कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, एक और दो दोनों। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। पूंछविहीन Hoolock Gibbon भारत में पाया जाने वाला एकमात्र वानर है, अतः कथन एक सही है। पश्चिमी Hoolock Gibbon उत्तर पूर्व के सभी राज्यों में पाया जाता है, जो ब्रह्मपुत्र नदी के दक्षिण और दिबांग नदी के पूर्व के बीच सीमित है तथा भारत के बाहर यह पूर्वी बांग्लादेश और उत्तर पश्चिमी म्यांमार में पाया जाता है, अतः कथन दो सही है। इसे अंतर्राष्ट्रीय प्रकृति संरक्षण संघ की रेड लिस्ट में लुप्तप्राय के रूप में सूचीबद्ध किया गया है। पूर्वी Hoolock Gibbon भारत में अरुणाचल प्रदेश और असम के विशिष्ट क्षेत्रों में तथा भारत के बाहर दक्षिणी चीन और उत्तर पूर्वी म्यांमार में पाया जाता है। इसे आईयूसीएन रेड लिस्ट के अंतर्गत संवेदनशील श्रेणी में सूचीबद्ध किया गया है। अगला प्रश्न है, भारत में हाल की मौसम संबंधी घटनाओं के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, पूर्वोत्तर मानसून आमतौर पर तटीय आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु और केरल जैसे क्षेत्रों में अक्टूबर से दिसंबर तक वर्षा लाता है। दो, दक्षिण पश्चिम मानसून आधिकारिक तौर पर अक्टूबर के मध्य तक देश से वापस चला जाता है, जिसके बाद आमतौर पर उत्तर पूर्वी मानसून आ जाता है। तीन, हाल के मानसून के मौसम में भारी बारिश, बाढ़ और भूस्खलन की घटनाएं लगातार बढ़ रही हैं। उपर्युक्त में से कितने कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी सभी तीन, डी कोई भी नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी सभी तीन। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। भारत में हाल की मौसम संबंधी घटनाएं। पूर्वोत्तर मानसून आमतौर पर तटीय आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु और केरल जैसे क्षेत्रों में अक्टूबर से दिसंबर तक आता है, अतः कथन एक सही है। दक्षिण पश्चिम मानसून आधिकारिक तौर पर अक्टूबर के मध्य तक देश से वापस चला जाता है, जिसके बाद आमतौर पर उत्तर पूर्वी मानसून आ जाता है, अतः कथन दो सही है। मानसून के मौसम में लगभग हर दिन भारी बारिश, बाढ़ और भूस्खलन की रिपोर्ट के साथ चरम मौसम की घटनाएं अक्सर होती रही है, अतः कथन तीन सही है।
अगला प्रश्न है, यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी द्वारा यूक्लिड मिशन के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यूक्लिड मिशन का लक्ष्य ब्रह्मांड का सबसे बड़ा थ्री मानचित्र बनाना है जो आकाश के एक तिहाई भाग को कवर करेगा। दो, इस मिशन का उद्देश्य डार्क एनर्जी और डार्क मैटर को समझना है जो मिलकर ब्रह्मांड का पंचानवे प्रतिशत हिस्सा बनाते हैं। तीन, वर्तमान मानचित्र पहले ही अंतिम लक्ष्य का 50 प्रतिशत कवर कर चुका है तथा 28 मिलियन आकाशगंगाओं को प्रदर्शित करता है। उपर्युक्त में से कितने कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी सभी तीन, डी कोई भी नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी केवल दो। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। यूक्लिड मिशन। यूक्लिड मिशन का लक्ष्य ब्रह्मांड का सबसे बड़ा थ्री मानचित्र बनाना है जो आकाश के एक तिहाई हिस्से को कवर करेगा। अतः कथन एक सही है। मिशन डार्क एनर्जी और डार्क मैटर को समझना चाहता है जो ब्रह्मांड के पंचानवे प्रतिशत हिस्से के लिए जिम्मेदार है। अतः कथन दो सही है। वर्तमान मानचित्र अंतिम लक्ष्य का केवल एक प्रतिशत कवर करता है और 14 मिलियन आकाशगंगाओं को प्रदर्शित करता है, न कि 50 प्रतिशत या 28 मिलियन आकाशगंगाओं को। अतः कथन तीन सही नहीं है। तो चलिए अंत में देखते हैं आज के अभ्यास प्रश्न को। आनुवांशिक रूप से संशोधित जीवों के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, जीएमओ एक ऐसा जीव है जिसके डीएनए में आनुवांशिक इंजीनियरिंग विधियों का उपयोग करके संशोधन किया जाता है। दो, कृषि मंत्रालय के तहत जेनेटिक इंजीनियरिंग मूल्यांकन समिति खतरनाक सूक्ष्मजीवों के बड़े पैमाने पर उपयोग का मूल्यांकन करने के लिए जिम्मेदार है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद। डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।